हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं Netflix App को हमारे Windows 10 के पीसी या फिर laptop में। बहुत ही ज़्यादा सिंपल वीडियो है, तो चलिए अपनी वीडियो की ओर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जाएंगे Google Chrome में। Google Chrome में जाके यहाँ पे हम टाइप करेंगे Netflix और हिट एंटर करेंगे। तो सबसे पहले लिंक आएगी वो Netflix ही होगी, उसे हम ओपन कर लेंगे। तो ये लिंक यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें थ्री डॉट मिलेंगे, इन थ्री डॉट के ऊपर हमें क्लिक करना है। यहाँ पे हमें मिलेगा save and share, save and share के ऊपर जाना है। यहाँ पे हमें क्रिएट ए शॉर्टकट के ऊपर क्लिक करना है, क्रिएट ए शॉर्टकट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे हमें Netflix मिलेगा। आप यहाँ पे कोई भी नाम दे सकते हैं, मैं Netflix दे रहा हूँ, आप कोई भी नाम यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद ओपन एज अ विंडो आएगा, तो इसे हमें चेक कर लेना है। ये I M P है ओपन एज अ विंडो। उसके बाद क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है, तो एक नया विंडो हमारे सामने ओपन हो जाएगा। तो इसे मैं बंद कर लेता हूँ। मैं डेस्कटॉप के ऊपर जाऊंगा तो डेस्कटॉप के ऊपर Netflix का शॉर्टकट दिखाई देगा। यहाँ पे टास्क बार में भी Netflix का शॉर्टकट दिखाई देगा। स्टार्ट में जाऊंगा तो ऐप लिस्ट में भी Netflix दिखाई देगा। इसका मतलब है हमारा Netflix हमारे मशीन के ऊपर इंस्टॉल हो चुका है। तो इसे मैं यहाँ से ओपन कर लाऊं, कर दूंगा तो Netflix यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ से आप इसे यूज कर सकते हैं। तो अगर आप चाहते हो इसे रिमूव करना या फिर अनइंस्टॉल करना, वो भी बहुत ही सिंपल है। तो Netflix को हम ओपन कर लेंगे, Netflix को ओपन कर लीजिए। उसके बाद आप इन थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे अनइंस्टॉल Netflix होगा, अनइंस्टॉल Netflix के ऊपर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आप इसे चेक मत कीजिए, also delete data from Chrome, इसे चेक मत कीजिए, रिमूव के ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो ये रिमूव हो जाएगा Netflix आपके Windows 10 PC या फिर laptop से। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका था इंस्टॉल करने का या फिर अनइंस्टॉल करने का Netflix को Windows 10 PC या फिर laptop से। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, comment कीजिए और इस चैनल को subscribe करना कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।